नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका history and fact की दुनिया में। दक्षिणी पेरू 1927 आर्कियोलॉजिस्ट वमाहिया सस्पेको। नाज़का रेगिस्तान की छोटी पहाड़ियों में हाइकिंग के दौरान ज़मीन पर तलाशी गई प्राचीन सड़कों का एक विशाल जाल जैसा दिखाई दिया। कुछ सालों बाद जब इस इलाके के ऊपर से जहाज़ों की आवाजाही बढ़ी तो उस इलाके में करीब 100 ऐसे डिज़ाइंस दिखाई दिए गए जिन्हें जियोग्लिफ्स कहते हैं। इन ड्राइंग में जानवर, पक्षी और यहाँ तक कि इंसानों की आकृतियाँ भी दिखाई दी, जो है तो असल में जीव की आकृति, लेकिन दिखती इंसानों की तरह है। करीब 518 किलोमीटर स्क्वायर फीट में फैली इन लाइंस को मिलाकर नाज़का लाइंस का नाम दिया गया है। नाज़का लाइंस में आप कह सकते हैं कि ज़मीन पर बने कई चित्र और आकृतियाँ शामिल हैं। इसमें हर तरह के आकार हैं, जियोमेट्रिकल, सिंबल्स, लाइंस, जानवर, मछली, पक्षी, ये सभी बहुत बड़े हैं। चौंकाने वाली बात यह है कि बहुत ही बड़े पैमाने पर ये बने हुए हैं और इन्हें सिर्फ आसमान से ही देखा जा सकता है। ऐसे करीब 100 रेखाएं बनी हैं, 70 से ऊपर जानवर और 150 से ज़्यादा जियोमेट्रिकल शेप्स हैं। ज़मीन पर अलग-अलग फ्रेगरेंस के ग्लिप्स बने हुए हैं। ये ऐसी लाइंस हैं जो पूरे रेगिस्तान में फैली हुई हैं और रनवे जैसी लगती हैं और कुछ तो मैथमेटिकल डायग्राम्स लगते हैं जो हज़ारों साल पहले बने थे, जो अपने आप में सवाल पैदा करते हैं कि ये क्यों बने होंगे। इन्हें देखकर कई सवाल पैदा होते हैं जिनका अभी तक कोई जवाब नहीं मिला हो सकता है इनका जवाब कभी ना मिले। सबसे बड़ी आकृति करीब 300 मीटर की है, दूसरे शब्दों में 3 फुटबॉल फील्ड के बराबर, और सबसे लंबी लाइंस करीब 14.5 किलोमीटर लंबी है। कुछ प्रमुख आर्कियोलॉजिस्ट के मुताबिक ये रहस्यमयी अर्थ ड्राइंग नाज़का ने बनाई थी। वे प्राचीन लोग जो इस इलाके में पहली सदी से लेकर 8वीं सदी तक फले फूले, ये लाइंस इस रेगिस्तानी इलाके में I am oxide नामक लाल रंग के पत्थरों को बड़ी होशियारी से हटाकर बनाई गई है। सतह से पत्थर हटने के बाद नीचे की काफ़ी ज़्यादा चूने वाली ज़मीन स्वस्थ होकर कटाव होने से बची रही। नाज़का की ज़मीन अलग-अलग रंगों की परतों से बनी है। हल्के रंग की मिट्टी और पत्थर की धारियाँ, काली रंग की मिट्टी और पत्थर की धारियाँ। देखने में तो ये बहुत ही सिंपल लगता है, लेकिन ज़मीन से काले रंग की सतह को हटाकर पूरे इलाके के अंदर से निकली सफ़ेद रेखाओं से यह आकृतियाँ बनी हैं, मानो किसी कैनवस पर तस्वीर उतारी गई हो। आप देखिए, हजारों साल से ये ऐसे ही बरकरार है। इनका इतने सालों तक ऐसे ही बने रहना इसलिए मुमकिन हो पाया क्योंकि ये रेगिस्तानी इलाका है। अगर आप नाज़का रेगिस्तान जैसे वातावरण में आज भी कोई जियोग्लिफ्स बनाएंगे तो वह हज़ारों साल तक रहेगा। यहाँ बरसात कम होती है, हवाएं ज़्यादा नहीं चलती। आप यहाँ कुछ भी बनाइए वह सदियों तक रहेगा। पर नाज़का लोगों की धरती पर ऐसे विशालकाय और अजीबोगरीब आकृतियाँ बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी और वह इनके ज़रिए क्या हासिल करना चाहते थे और इन ड्राइंग को ऐसा क्यों बनाया गया कि सिर्फ आसमान से ऐसी ही देखी और सराही जा सके, जबकि उस दौर में कोई एयरक्राफ्ट भी नहीं था जो कि आप ऊपर आसमान में हो।
ऐसा माना जाता है कि जो भी नाज़का प्लेटो में रहते थे, वे गुब्बारे की उड़ान भर सकते थे ताकि वे आसमान से ज़मीन पर बनाई गई इन आकृतियों को आनंद ले सकें। अगर नाज़का के लोगों के पास उड़ान भरने के लिए गुब्बारा होता तो स्पेनिश इतिहासकारों ने इसका जिक्र ज़रूर किया होता। इस बात का कहीं भी जिक्र नहीं है कि नाज़का के लोगों के पास हॉट एयर बलून थे, पर उन्होंने नहीं लिखा। इसका मतलब ऐसा कुछ था ही नहीं। इससे ये साबित होता है कि ज़रूर और कोई एडवांस टेक्नोलॉजी नाज़का के लोगों के पास थी। और इन नाज़का लाइंस की खासियत ये सामने आ जाती है, नाज़का में कोई लाइंस ऐसी है जो कई किलोमीटर तक गई है, वह भी बिल्कुल सीधी। इनमें बहुत से ट्रेपोजॉइड स्पाइरल और ग्लिप्स बने हैं जो इतने बड़े हैं कि सर्वे करने वालों को आसमान में भी एक सही पोजीशन में समझना पड़ा कि नाज़का लाइंस में इतनी बारीकियों से बनाने के लिए किसी तरह से एलियंस या दूसरी दुनिया के जीवों की मदद ली गई। एंशिएंट एस्ट्रोनॉट थ्योरिस्ट के अनुसार ये लाइंस किसी दूसरी दुनिया के लोगों के द्वारा बनाई गई है, यानी एलियंस के द्वारा, क्योंकि ये डिज़ाइन सिर्फ और सिर्फ आसमान में ही देते हैं। ये इस बात पर जोर देता है कि कहीं ना कहीं एलियंस का हमारी धरती पर आना रहा, और ये हो भी सकता है कि यह लाइंस आसमान से आने वाले एलियंस को रास्ता दिखाने का काम भी करती हो। तो सवाल ये उठता है कि क्या ये लाइंस इसलिए बनाई गई कि आसमान से जब एलियंस धरती पर आए तो उन्हें रास्ता दिख सके? इसको समझने के लिए चलिए ये मानते हैं कि आसमान पर रहने वाले एलियंस जब धरती पर अपना यान भेजते थे वह बिना पायलट के होता था, जैसे एक रोबोट जो हमने मार्स पर भेजा है, जिसका काम था सैंपल्स इकट्ठा करना, और वह जिस रेगिस्तान में घूमता होगा वह अपने पीछे ऐसे निशान छोड़ता गया और वहाँ के लोगों ने ये देखा होगा और ये कहा होगा, अरे वाह, लगता है हमारे यहाँ देवता आए हैं। असल में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। ऐसा हो भी सकता है कि आसमान से आए एलियंस ने धरती के लोगों से कहा हो कि ये आकृतियाँ बनाएं ताकि उन्हें धरती पर उतरने के लिए रास्ता दिख सके। हो सकता है उन्होंने इसे बनाने के गुण भी सिखाए हों। यहाँ कोई जियोमेट्रिक्स लाइंस भी है, तो क्या ये सब ऊपर से आए जीवों ने सिखाया होगा? उन कम अक्ल जीवों को जो यहाँ पृथ्वी पर रहते थे, आज 1500 साल बाद भी हम ये सवाल पूछ रहे हैं, पर सच तो ये है आज भी लोग उतने ही आश्चर्यचकित हैं और इसे ना जाने कितने ही मतों से जोड़ा जाता है। तो क्या ये सच है कि नाज़का भी बनी ये लाइंस पृथ्वी पर आने वाले एलियंस को रास्ता दिखाने के लिए बनाई गई, या फिर ऐसा हो सकता है कि हजारों लाखों साल पहले एलियंस और पृथ्वी के जीवों के बीच हुए मिलन की दास्तान को ये लाइंस बताती है। आधुनिक इतिहासकारों का मानना है नाज़का सभ्यता के लोग इनका सभ्यता के लोग थे और इनका सभ्यता ही सबसे बड़ी सभ्यता थी जो कि प्री कोलंबियन अमेरिका में थी। तो दोस्तों, आज के एपिसोड में इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में। धन्यवाद।